अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे मेरे भाइयों, अभी इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की ज़रूरी अपडेट और आप लोगों से बातें भी करूंगा, कुछ सवाल के जवाब होंगे जो आपने कमेंट किए हैं। तो कुछ बातें करता हूं। जो भाई अभी इस टाइम इंडिया में हैं, सऊदी जाने वाले हैं, जो भाई सऊदी में हैं वो इंडिया जाने वाले हैं, तो ध्यान से बात को सुनिए। आप सऊदी में हैं और आप छुट्टी में इंडिया आने के लिए सोच रहे हैं तो पहले आप अपनी कंडीशन देख लीजिए सही से, कि, क्योंकि अभी तक इंडिया वाले कोई भी फ़्लाइट्स के बारे में अपडेट नहीं दिए हैं और फ़्लाइट्स आपको पता है कि अब तक बंद है। तो आप सऊदी से तो इंडिया आ जाएंगे, लेकिन आप इंडिया से रिटर्न कैसे जाएंगे इस बारे में ध्यान से सोच लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आए, इस पर मैं आपको जवाब दे रहा हूँ। इसके बाद जो भाई इंडिया में हैं, जो फंसे हुए हैं, देखिए इकामा वीज़ा आप लोगों का बढ़ा दिया गया, एक्सटेंड कर दिया गया फ्री में गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन कुछ भाइयों का इकामा वीज़ा बढ़ा ही नहीं है, तीन चार महीने से छः महीने से बढ़ा ही नहीं है, एक्सपायर हो गया है। अब उन लोगों के माइंड में चल रहा है कि भाई हम बैन तो नहीं हो जाएंगे। तो जी नहीं मेरे भाई, बैन आप नहीं होंगे। आप अभी भी कफील या कंपनी को कांटेक्ट करके आप उनको बोलिए कि आपका इकामा वीज़ा एक्सटेंड कर दे। और हमारे कई सारे भाई छुट्टी में आए हैं और वो बोल रहे हैं कि हमारा जो री एंट्री तक ख़त्म हो गया तो क्या हम नया वीज़ा ले सकते हैं? जी नहीं, आप नया वीज़ा नहीं ले सकते जब तक आपको पता है कि सऊदी से आप छुट्टी में गए हो, exit नहीं गए। exit अगर आप सऊदी से इंडिया आ जाएंगे तो आप नया वीज़ा ले सकते हो, लेकिन छुट्टी में आए हुए लोगों का नया वीज़ा इशू नहीं होगा, आप पर बैन लग जाएगा। बशर्ते आप जिस कंपनी या कफील के पास काम करते हो अगर आप वहाँ पर नहीं जाते हो वापस, तो अभी एक्सपायर हो गया है तो अभी आपकी कंपनी या कफील के पास में ऑप्शन है टाइम बढ़ाने का, ठीक है। तो इंडिया से जाने के लिए आप अभी जा सकते हो वाया किसी भी देश, जिस देश से आप अगर किसी ट्रैवल वाले से बात करोगे तो आप अभी बहुत सारे देश हैं जहाँ से लोग सऊदी अरब आ रहे हैं और सऊदी से डायरेक्ट आप इंडिया आ सकते हैं। फ़्लाइट्स का टिकट बड़े आसानी से मिल जाता है, पीसीआर टेस्ट भी आपको लेना होता है, ध्यान रखिएगा। आपने कोरोना की दोनों दवा लगा ली है फिर भी आपको पीसीआर टेस्ट लगेगा इंडिया आने के लिए। तो कुछ सवालों के जवाब हो गए, और भी सवाल है लास्ट में बात करेंगे। तो आपको मैं उर्दू न्यूज़ की फ़ोटो शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ कि हमारे बहुत सारे भाई सऊदी के नाम पर सऊदी में रहकर बिजनेस करते हैं। जैसा कि कुछ महीनों पहले अपडेट दिया गया था कि जो भी सऊदी के नाम पर गैर मुल्की काम कर रहा है या दुकान खोलकर बिजनेस चला रहा है तो वो सऊदी के नाम कर दे, या फिर सऊदी सारा सिस्टम जो है आपके दुकान का वो आपके नाम कर दे, तो इसके लिए तो बहुत खर्चा होगा। तो इसको क्या किया गया है, इसको मतलब इसका जो टाइम था वो ख़त्म हो गया था बीच में, इसे फिर से अब एक्सटेंड कर दिया गया, मतलब कि आपको मोहलत और दे दी गई है छः महीने की। जो भी हमारे भाई सऊदी में रहकर बिजनेस करते हैं सऊदी के नाम पर, तो आपको मोहलत दी गई है छः महीने की, और ये मोहलत है आपको सोलह फरवरी दो हज़ार बाईस तक के लिए। आप लोग व्यापार करते हैं सऊदी में रहकर तो आपको मोहलत दे दी गई, मतलब लास्ट डेट है सोलह फरवरी दो हज़ार बाईस तक। अगर आप काम करते हैं सऊदी के नाम पर, कोई भी काम करते हैं तो आपको इसका जो ऑप्शन है थर्ड ऑप्शन, या तो आप सारा कुछ उसके सऊदी का नाम कर दीजिए या आप exit वगैरह लगा करके अपने घर को चले आइए, अगर आपका जो सऊदी अगर नहीं मानता है तो, ठीक है। ये अपडेट इसलिए दिया हूँ क्योंकि हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर भाई दुकानों में काम करते हैं और कई सारे तो सैलून में काम करते हैं, तो सऊदी के नाम पर ही आप लोग काम करते हो, तो ध्यान दीजिएगा बात पर गौर से, ठीक है। अगली अपडेट ओमान से, तो ओमान ने फ़्लाइट शुरू करने का अपडेट दे दिया है। यहाँ पर एक सितंबर से फ़्लाइट शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ बहुत सारे प्रवासी भाई जो ओमान में काम करते हैं वो सब लोग जा सकते हैं। उन लोगों को कोरोना का सर्टिफिकेट दिखाना होगा, मतलब कोरोना की जो दवा आपने लगाई है उसका सर्टिफिकेट आपको दिखाना होगा और चौदह दिन आपको क्वारंटाइन भी होना होगा ओमान में अगर आप जाते हैं काम करने के लिए तो, अगर आप छुट्टी में आए हैं तो, ठीक है। अगली अपडेट दुबई में जो भाई काम करते हैं उन लोगों के लिए आपको उर्दू आपको फ़ोटो शेयर कर रहा हूँ गल्फ न्यूज़ की। तो बहुत सारे भाइयों का इकामा मतलब कि पताका बोलते हैं ना दुबई में, पताका वगैरह एक्सपायर हो गया था, छुट्टी वगैरह एक्सपायर हो गया था आप लोगों का, तो यूएई गवर्नमेंट ने एक्सटेंड कर दिया है फ्री ऑफ कॉस्ट, 10 नवंबर 2021 तक बढ़ा दिया है, 10 नवंबर 2021 तक बढ़ा दिया है आप लोगों का छुट्टी का टाइम वगैरह। अगर आप इंडिया में हैं, छुट्टी में आए थे, फंस गए थे दुबई वाले, तो आप लोगों का भी टाइम एक्सटेंड कर दिया गया है। तो दुबई वालों के लिए तो बहुत ही अच्छी खबर है। अगर आपको चेक करना है तो लिंक है Amir dot G D R F A government dot A E visa inquiry, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाकर के अपना जो दुबई का वीज़ा है वो चेक कर सकते हैं, छुट्टी वगैरह हर एक चीज़ वहाँ पर दिखाएगा, ठीक है। वो भी पता है किसका किसका बढ़ाया गया है, India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Nigeria, Uganda के प्रवासी रेजिडेंट्स जो जो दुबई में काम करते हैं उन्हीं लोगों का बढ़ाया गया है सिर्फ ये इकामा वीज़ा, ये पताका और वीज़ा छुट्टी का टाइम दुबई वालों के लिए, ठीक समझ गए, खास देशों के लिए, क्योंकि इन देशों पर बैन लगा हुआ था ना। अभी तो फ़्लाइट्स का सिस्टम भी खुल गया दुबई का, बड़ी ही मुश्किल से, बहुत सारे गाइडलाइंस है, पता नहीं कितने सारे गाइडलाइंस इन लोगों ने बना दिए हैं। तो चलो दुबई का काम शुरू हो चुका है, दुबई में काम मतलब आप करने भी जा सकते हो, नया वीज़ा भी ले सकते हो दुबई का। इसके साथ साथ जो छुट्टी में आए थे लोग, उन लोगों के लिए बहुत ही राहत वाली बात है। अगली अपडेट सऊदी से, तो सऊदी में जैसा कि आपको पता है कि पिछले साल, मतलब ये साल 2020 वाला नहीं 2019 वाला, उस टाइम पे बहुत सारे मेला वगैरह लगा हुआ था, लगा हुआ था ना बॉलीवुड में बहुत सारा मेला वगैरह लगा हुआ था, तो हम लोग भेजा जाता था मैडम को लेकर के। तो इस साल भी होने ही वाला है, हो ही रहा है। अभी तो फिलीपीन वाले लोगों ने किया है, पाकिस्तानी वाले लोगों ने किया है, अब धीरे धीरे कुश्ती वगैरह होने वाला, मतलब इवेंट शुरू हो जाएगा सऊदी, मतलब हालात ठीक हो गए हैं। हालांकि एक और बात यहाँ पर बोला गया है स्वास्थ्य मंत्री की तरफ से, सऊदी अरब के जो स्वास्थ्य मंत्री है डॉक्टर अब्दुल आली, वो बोल रहे हैं कि अब सऊदी में डेल्टा वेरिएंट वायरस आ चुका है, इसकी दवा हमारे पास नहीं है और जो कोरोना की वैक्सीन हम लगा रहे हैं ये नाकाफ़ी है डेल्टा वायरस को लेकर के।
तो ध्यान रखिएगा, दूर दूरी बना कर रखिए और जो भी आपका जो तवक्कलना वगैरह का स्टेटस दिखा रहा है ध्यान रखिए इस पर। और ऐसा नहीं है कि कोरोना ख़त्म हो गया है, कोरोना अभी भी है सऊदी में, ये बोल रहे हैं। हालांकि कोरोना के केस कम आ रहे हैं। अगर आप बात करें तेईस अगस्त की कोरोना की रिपोर्ट तो तीन सौ साठ केस निकले हैं, सात सौ इकतालीस लोग ठीक हुए हैं, नौ लोग इंतकाल किए हैं। रियाद में चौरानवे केस निकले हैं, मक्का में चौंसठ, ईस्टर्न में उनचालीस, जजान में तैंतीस, अलकसीम में बत्तीस, असीर में तीस, मदीना में बाईस, नजरान में सत्रह, हायल में बारह, नॉर्दर्न बॉर्डर में पाँच, अलजौब में पाँच, ताबुक में चार और अलबाह में तीन केस निकले हैं। टोटल एक्टिव केस सऊदी में चार हज़ार चार सौ सतासी बचे हैं। तो जी हाँ, सऊदी में कोरोना के केस घट रहे हैं, नहीं घट ही गए हैं, घट ही गए हैं। कल से भी कम केस आज निकले हैं, तो बहुत ही अच्छी अपडेट है। हालांकि जो स्वास्थ्य मंत्री है ना, रोज़ाना ये लोग आकर के अपडेट देते हैं सऊदी वाले कि अभी भी ख़त्म हो गया है, हमारे इंडिया की तरह नहीं है जो नहीं बोलते। यहाँ पर रोज़ाना अपडेट देते हैं क्या हालात है सऊदी में, क्या हो रहा है, मतलब क्या कोरोना का कंडीशन, क्या हर एक चीज़। तो ये जो है एहतियात बरतने के लिए बोलते रहते हैं। वैसे सऊदी में नॉर्मल है हर एक चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये थी ज़रूरी अपडेट, आपको शेयर कर दिया हूँ। अब बात करते हैं कुछ सवाल के जवाब है जो हमारे भाई ने कमेंट किया है। हमारा रहमान सलमानी भाई ने कमेंट किया, भाई प्लीज़ मेरा भी कमेंट देख लो भाई, जो सऊदी से एक दवा लगा के आए हैं वो क्या करें, क्या यहाँ दूसरी दवा लगाना पड़ेगा या एक ही दवा में जा सकते हैं? आपने सऊदी में एक दवा लगाया है, आपने अगर अस्ट्राजेनेका लगाया है सऊदी में तो आप इंडिया में कोविशील्ड की दवा लगा लीजिए और एम ओ एच की वेबसाइट पे आप जो है वेरिफिकेशन मतलब फॉर्म फिलअप कर देंगे, आपका तवक्कलना का सिस्टम पे भी अपडेट हो जाएगा, आपको दोनों दवा अपडेट हो जाएगा। अगर आपने पी फाइजर लगाया है फिर भी आप अस्ट्राजेनेका लगा सकते हैं, कोविशील्ड की कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब हमारे एक भाई है जिनका नाम है मोहम्मद मुख्तार, उन्होंने कमेंट किया है, सलाम अलैकुम भाई, एक वैक्सीन सऊदी में लिया हूँ, दूसरा इंडिया में ले सकूँ? तो भाई अभी आपका सेम सेम जवाब अभी आपको मिल गया होगा यहाँ पर, ठीक है। और भी हमारे बहुत सारे भाई सवाल जवाब करते रहते हैं, कुछ ज़रूरी कमेंट कमेंट होते हैं वही कमेंट में लेता हूँ, आप भी कमेंट कर सकते हैं। अगर आपके कमेंट का जवाब ज़रूरी हुआ तो इंशाअल्लाह मैं रिप्लाई करूँगा या वीडियो में ही बता दूंगा। आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, फेसबुक पे देख रहे हो तो हमारे पेज को लाइक कर दीजिए, वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और हमारा नया चैनल भी है व्लॉग करके, वो भी आप विजिट कर सकते हैं। तो बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखिए, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।